आज इस वीडियो में हम जो भी हमारे स्पोर्ट्स के अवार्ड्स होते हैं उनके बारे में देखने वाले हैं। खेलों से संबंधित जो भी हमारे महत्वपूर्ण पुरस्कार है, जैसे कि Khel Ratna award, Dronacharya award, Arjun award, Dhyanchand award, Maulana Abul Kalam Azad trophy जिसको हम माका ट्रॉफी बोलते हैं, और राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। इन सभी के बारे में आज इस वीडियो में डिटेल से देखेंगे कि कैसे कैसे ये अवार्ड स्टार्ट हुए और अभी तक सबसे पहले किस किस को ये अवार्ड दिए गए हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे हमारे सरकार की तरफ से इंसेंटिव या फिर प्रोत्साहन दिए जा रहे हैं ताकि खिलाड़ी और अच्छा कर सकें। वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए पंडित दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय कल्याण कोष, जिसकी शॉर्ट फॉर्म में आप इसको बोल सकते हो P D U N W F S. सबसे पहले इसकी स्टार्टिंग या फिर शुरुआत या फिर इसकी स्थापना हम कह सकते हैं वो हुई थी मार्च उन्नीस सौ बयासी, नाइनटीन एटी टू में इसकी शुरुआत हो गई थी। लेकिन देखिए ये जो नाम आपको दिखाई दे रहा है पंडित दीनदयाल उपाध्याय, ये नाम 2016 में मिला था। 2016 में इसमें संशोधन किया गया, उसके बाद में ये नाम दिया गया और ये नाम देने के बाद में बहुत सारे और संशोधन किए गए, जैसे कि पेंशन अब पाँच हज़ार रुपये कर दी गई, पहले ये पच्चीस सौ रुपये ही थी जो कि खिलाड़ियों को मिलती थी, और एक साथ सहायता भी दी गई ताकि जो भी खिलाड़ी जिनको पैसों की ज़रूरत है उनको एक साथ पैसे मिल जाएं। वो कितनी है? पाँच लाख रुपए। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो कि राष्ट्रीय कल्याण कोष जो कि खिलाड़ियों के लिए है, राष्ट्रीय कल्याण कोष, इसमें पंडित दीनदयाल उपाध्याय नाम पहले जोड़ा गया 2016 में। ये इनके बारे में पूरी बातें यहाँ पर बता रखी हैं। और ट्रेनिंग के दौरान अगर खेल जो हमारे आयोजन होते हैं उनमें भाग लेने के दौरान अगर गंभीर चोट लग जाती है तब भी खिलाड़ियों को इसके अंदर हेल्प की जाती है। तो अपने आप में ये काफ़ी अच्छी स्कीम है। इसके बाद में कौन सी स्कीम है? National sports talent search scholarship. ये स्कॉलरशिप की एक स्कीम है जो कि इंडियन गवर्नमेंट ने कब स्टार्ट की थी? 1970 और 71 में। इसका उद्देश्य क्या था कि 8 से 12 साल तक के जो बच्चे हैं उनको नर्चरिंग करना। नर्चरिंग करने का मतलब है, मान लीजिए 8 से 12 साल का कोई बच्चा है, वो बहुत अच्छा खेल रहा है। अब अच्छा खेलना तो एक बात हो गई, लेकिन गाँव में हमें पता है संसाधनों की बहुत कमी है, बच्चों को सही टाइम पे न्यूट्रिशन नहीं मिलते, उनको कोचिंग नहीं मिलती। अगर सही टाइम पर उनको सभी चीज़ें नहीं मिलेंगी तो वो अपनी फील्ड में या फिर स्पोर्ट्स में आगे नहीं बढ़ सकते। इसलिए गवर्नमेंट ने ये स्कीम लॉन्च की थी कि हम टैलेंट को सर्च करेंगे। टैलेंट का सर्च करने का मतलब है कि कोई भी खेल में कोई खिलाड़ी अगर अच्छा है या फिर हमें लगता है कि वो अच्छा परफॉर्मेंस हमें दे सकता है, इंडिया के लिए कोई मेडल लेके आ सकता है, तो हमने ये स्कीम लॉन्च की। तो 8 से 12 साल में ही उसको हमने जो है टैलेंट है उसको पहचान लिया। टैलेंट पहचानने के बाद हमें ये पता लग जाता है कि इस पर्टिकुलर बच्चे को कौन सी गेम में हमें अच्छे तरीके से खिलाना है। तो ये खेल छात्रवृत्ति योजना थी, स्कॉलरशिप स्कीम थी, इसकी स्टार्टिंग सेवेंटी सेवेंटी वन में हो गई। इसके बाद में खेलो इंडिया के तहत 5 लाख दिए जा रहे हैं 8 साल के लिए। ये खेलो इंडिया के तहत राज्यवर्धन सिंह राठौड़, इन्होंने क्या किया था, कि खेलो इंडिया के तहत एक स्कीम लॉन्च कर दी थी कि जो आठ साल के लिए पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे उनके कोचिंग के लिए, उनके इंस्ट्रूमेंट के लिए और उनके डाइट के लिए। ये सारी चीज़ें किसके अंदर आ रही हैं हमारी national sports talent search scholarship के अंदर। अभी टैलेंट सर्च स्कॉलरशिप या फिर टैलेंट सर्च की बात करें तो साई इसके अंदर बहुत अच्छा काम कर रहा है। आप साई की साइट पर जाकर देखोगे तो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस हमारे बहुत ज़्यादा बनाए गए हैं अलग अलग सेंटर्स पे, और स्कूलिंग जो हमारे बच्चे हैं उनके लिए अलग हैं, एडल्ट जो बच्चे हैं या फिर जिनको हम सीनियर प्लेयर्स बोल सकते हैं उनके लिए भी अलग अलग स्कीम्स इंडियन गवर्नमेंट ने लॉन्च कर रखी हैं। इसके बाद में नेक्स्ट है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। इसके बाद में हम जो national awards हैं, राष्ट्रीय पुरस्कार हैं, उनको थोड़ा डिटेल में देखेंगे। देखिए, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के बारे में अगर हम बात करें तो अगस्त 2021 में अभी जो वर्तमान में भारत सरकार है, इन्होंने क्या किया, खेल के क्षेत्र में दिए जाने वाले इस सर्वोच्च पुरस्कार का नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया। पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार राष्ट्रीय पुरस्कार का नाम था, लेकिन अगस्त 2021 में इसको बदला गया है। ये आपको ध्यान में रखना है। कई बार ऐसे भी क्वेश्चंस हमें पता होना चाहिए। क्वेश्चंस अगर हमें ऐसे नहीं पूछें तब भी आपको पता होना चाहिए कि अगस्त 2021 में ये नाम चेंज कर दिया गया है, अब इसको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कहा जाएगा। अच्छी बात है, किसी खिलाड़ी के नाम पर अगर कोई खेल पुरस्कार का नाम हो तो अपने आप में एक बहुत अच्छी बात है, खिलाड़ियों को इससे मोटिवेशन मिलता है। मेजर ध्यानचंद के बारे में आप जानते ही हो, मेजर ध्यानचंद भारत के खेल जगत में हॉकी के सबसे अच्छे खिलाड़ी माने जाते हैं या फिर सर्वोत्कृष्ट खिलाड़ी इनको हम बोल सकते हैं। इन्होंने हमें 1928, 32 और 36 तीन ओलंपिक गोल्ड मेडल जो दिलाए थे उस टीम के हिस्सा रहे थे मेजर ध्यानचंद, इसलिए इनके नाम पर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया। छोटी छोटी जानकारियां हैं, I hope आपको इनके सबके बारे में पता होगा। इसके बाद में इसकी शुरुआत कब हो गई थी? 91-92 में। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत 91 और 92 का जो सेशन था उस सेशन के अंदर शुरुआत हो गई थी। सबसे पहले किसको मिला था? विश्वनाथन आनंद को, जो कि हमारे चेस के पहले ग्रैंड मास्टर रहे हैं विश्वनाथन आनंद। उनको सबसे पहली बार 91-92 का जो खेल रत्न पुरस्कार था वो मिला था। ये पुरस्कार हर एक साल प्रदान किया जाता है, हर एक साल ये पुरस्कार मिलता है और खेल और युवा मामलों का जो मंत्रालय है वो इस पुरस्कार को देता है, भारत सरकार के अधीन है। इसके बारे में छोटी-छोटी जो जानकारियाँ हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए।
बीजिंग ओलंपिक जो हमारा हुआ था 2008 का ओलंपिक था, उसके अंदर इंडिविजुअल गोल्ड मेडल जीत कर लेकर आए थे अभिनव बिंद्रा, उनको ये अवार्ड दिया गया। लेकिन उनको ये अवार्ड कब दिया गया? 2001 में। तो आप जान सकते हो कि 2008 में गोल्ड मेडल लेकर आए, उससे पहले ही इनको ये अवार्ड मिल गया था। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि 2001 ही है, कहीं आपके दिमाग में ये आए 2008 में अभिनव बिंद्रा गोल्ड मेडल लेकर आए और 2009 में इनको ये इनाम दिया गया, ऐसा नहीं है। 2001 में ही इनको ये अवार्ड मिल गया था। 2009 में इनको पद्म भूषण मिला था। तो पद्म भूषण आपको ध्यान में अगर नहीं रहता है तो भी कोई बात नहीं। अभिनव बिंद्रा के बारे में आपको ध्यान में रखिए कि सबसे कम उम्र में इनको ये अवार्ड मिला है। 18 वर्ष की आयु में अभी तक किसी भी खिलाड़ी को ये अवार्ड नहीं मिला है। इसके बाद में अगर हम पहली भारतीय महिला की बात करें तो 94-95 का जो सेशन था उसके अंदर कर्णम मल्लेश्वरी को ये अवार्ड मिला था 94-95। और इन्होंने 2000 का जो सिडनी ओलंपिक हुआ था उसके अंदर भारत की तरफ से भाग लिया था। ये भी आपको ध्यान में रखना है। पहली भारतीय महिला की बात करें तो वो है कर्णम मल्लेश्वरी। क्या दिया जाता है इसके अंदर? एक प्रमाण पत्र मिलता है, एक मेडल मिलता है और अभी राशि बढ़ा दी गई है जो कि कर दी गई है 25 लाख रुपए नगद राशि के रूप में दी जाती है। ये सारी इन्फॉर्मेशन हिंदी में थी, ये यहाँ पर आप इनको इंग्लिश में देख सकते हो। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी जो कि Sports Engineer नाम से है। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा अवार्ड है अर्जुन अवार्ड। इसके बारे में आप सभी जानते हो। सबसे पहले इसकी स्थापना देख लेते हैं। उन्नीस सौ इकसठ, नाइनटीन सिक्सटी वन में इसकी स्थापना हो गई थी और स्पोर्ट्स में ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के बाद में दूसरे नंबर पर है। या फिर आप ये कह सकते हो कि 91-92 से पहले जो सबसे बड़ा अवार्ड था स्पोर्ट्स में वो अर्जुन अवार्ड ही था। अब जो पहला अर्जुन पुरस्कार है उसके बारे में हम देखेंगे। कई बार ऐसे क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं। तो पहला जो अर्जुन पुरस्कार था वो मिला था पी के बनर्जी को। पी के बनर्जी हमारे भारत के फुटबॉल के ओलंपियन थे। ओलंपिक्स में भारत की तरफ से ये कप्तान रहे थे और 1961 में सबसे पहले जब अर्जुन पुरस्कार दिया गया तो इनको ये अवार्ड मिला था। टोटल 20 लोगों को मिला था। तो आपसे पूछ सकते हैं कि 1961 में स्थापना हो गई इसकी। आपसे क्वेश्चन में ही दे देंगे कि, कि अर्जुन पुरस्कार की स्थापना 1961 में हो गई और सबसे पहले पी के बनर्जी को दिया गया, ये भी आपको बता दिया। लेकिन कितने लोगों को मिला था तो वो आपको ध्यान में रखना है। टोटल 20 लोगों को सबसे पहले 1961 के अंदर अर्जुन पुरस्कार मिला था। उन 20 लोगों में सबसे पहले मिला था पी के बनर्जी को। अगर हम महिला खिलाड़ी की बात करें तो पहली महिला खिलाड़ी अन्ना लम्सडेन, ये भी नाम आपको ध्यान में रखना है। हॉकी की एक खिलाड़ी थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको क्वेश्चन में से घुमा के भी दे सकते हैं कि।
अम्मा लम्सडेन पहली महिला अर्जुन पुरस्कार विजेता थी, इनका खेल कौन सा था? तो इनका खेल था हॉकी। या फिर आपको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है कि अन्ना लम्सडेन कौन से गेम से रिलेटेड हैं, कौन से खेल से संबंधित हैं, तो भी आपको ध्यान में रखना है। ये हमारी हॉकी की एक बहुत अच्छी खिलाड़ी रही हैं। इसके बाद में अर्जुन पुरस्कार के अंदर क्या मिलता है? अर्जुन की एक कांस्य प्रतिमा मिलती है, इस तरीके की एक स्क्रॉल मिलता है और पंद्रह लाख रुपए का नगद पुरस्कार के साथ एक औपचारिक पोशाक जो आपने देखा होगा, ब्लेजर टाई वगैरह ये सब पहन के जब वो अवार्ड सेरेमनी में जाते हैं वो उनको मिलता है अर्जुन अवार्ड के साथ में। ये इंग्लिश में अन्ना लम्सडेन आपको ध्यान में रखना है, first women Arjun award winner. इसके बाद में हमारा अवार्ड आता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1985 में। छोटी छोटी बातें हैं, अगर आप इनको समझ सकते हो तो देखिए 1983 में क्या हुआ था, हमने क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीता था। सबको पता है उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव की कप्तानी में हमने क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीता। इसके बाद में 1984 में जब वर्ल्ड कप जीत लिया तो पता लगा कि इंडिया में स्ट्रेंथ है, इंडिया के भी प्लेयर अच्छे लेवल पर जाकर वर्ल्ड कप जीत सकते हैं या फिर हमारे लिए ओलंपिक में मेडल लेकर आ सकते हैं। तो 1984 में साई की स्थापना कर दी। अब साई की स्थापना हो गई तो हमने क्या देखा कि हमारे जो बहुत सारे कोच हैं वो कोचिंग देते हैं प्लेयर्स को, उनके लिए भी हमें थोड़ा बहुत सोचना चाहिए। तब क्या किया, 1985 में द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत कर दी। इन तीनों को आप सीक्वेंस में याद रखिए। 1983 में हमने वर्ल्ड कप जीता। वर्ल्ड कप जीतने के बाद में हमने देखा कि ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना करनी चाहिए, तो हमने साई की स्थापना कर दी। कब करी थी? 25 जनवरी 1984 को। इसके बाद में क्या हुआ, इन ट्रेनिंग सेंटर्स में बहुत सारे कोचेज थे, तो वो कोचिंग देते हैं, उनको भी पहचानने के लिए हमने क्या रखा, इनके लिए एक अवार्ड रख दिया। तो वो अवार्ड कौन सा था? द्रोणाचार्य पुरस्कार। इस तरीके से आप इन तीनों वर्षों को ध्यान में रखिए, बहुत सिंपल तरीके से आपको ये सब याद हो जाएंगे। वापस पुरस्कार पे आते हैं। इसमें क्या दिया गया है कि पिछले तीन वर्षों से लगातार बहुत अच्छी उपलब्धियां हासिल की हैं। किसी प्लेयर को अगर आपने बहुत अच्छे तरीके से ट्रेन किया है, उस खिलाड़ी ने पिछले लगातार तीन वर्षों से अगर बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है, तब आपको ये पुरस्कार मिलता है। और इसके बाद में सबसे पहले किसको दिया गया? 1985 में सबसे पहले ये अवार्ड दिया गया था भालचंद्र भास्कर भागवत। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। आपको घुमा फिरा के किस तरीके से पूछ लेते हैं ये पता होना चाहिए। तो सबसे पहले तो देख लीजिए भालचंद्र भास्कर भागवत, ये तीन बी हैं इसके अंदर, है ना, भालचंद्र भास्कर भागवत। इसके बाद में है ओम प्रकाश भारद्वाज और ओम नाम्बियार। तो टोटल 1985 में तीन लोगों को दिया गया।
भागवत, भारद्वाज और नाम्बियार। भागवत, भारद्वाज और नाम्बियार, बी बी एन। अब जो हमारे भास्कर भागवत थे वो कुश्ती के कोच थे, ओम प्रकाश भारद्वाज मुक्केबाजी या फिर बॉक्सिंग के कोच थे, और ओम नाम्बियार तो बहुत ही महान एथलेटिक्स कोच रहे हैं, जिन्होंने किसको कोचिंग दी थी? भारत की जो स्प्रिंट क्वीन कही जाती हैं पीटी उषा, उनको कोचिंग दी थी किसने? ओम नाम्बियार ने। इन तीनों को ही आपको ध्यान में रखना है। आपसे इस तरीके से ए और बी करके पूछ लेंगे। सबसे पहले आपको मान लीजिए नाम दे दिया ओपी भारद्वाज का, इसके बाद में भालचंद्र भास्कर भागवत का और फिर ओम नाम्बियार का। इन तीनों के आपके सामने फिर गेम दे दिए, मान लीजिए रेसलिंग दे दिया, बॉक्सिंग दे दिया और एथलेटिक्स दे दिया, और एक और आपको दे देंगे। इन तीनों को आपको मिलाना होगा। इस तरीके से आपको क्वेश्चन घुमा के दे सकते हैं। आप एग्जाम में देखोगे कि ये क्वेश्चन इस तरीके से क्यों दिया गया है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हम सभी कोचेज़ का नाम ध्यान में रखें, पता नहीं कितने लोगों को द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला है, लेकिन जो फर्स्ट होता है वो इम्पोर्टेंट होता है हमेशा। फर्स्ट और लेटेस्ट जिनको हम करंट अफेयर्स बोलते हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखने हैं तीनों। और 1985 में पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेताओं में से ये थे, और इसी साल क्या हुई थी, द्रोणाचार्य पुरस्कार की स्थापना हुई थी। अब देखिए महिला खिलाड़ी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले 2002 में दिया गया। 2002 से पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार किसी महिला कोच को नहीं मिला था। तो पहली महिला जो हमारी कोच थी वो थी रेणु कोहली। रेणु कोहली किसकी कोच थी? एथलेटिक्स की। तो एथलेटिक्स का नाम आपको ध्यान में रखना है। चौथा नाम आपको इनका मिल सकता है, जैसे कि रेणु कोहली, और यहाँ पे मिल गया एथलेटिक्स। इनको मिलाने के लिए आपको बोल सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। इस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को करोगे तो कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक चीज़ को दूसरी चीज़ से जोड़ने की कोशिश किया करो, रट्टाफिकेशन में कई बार चीज़ें मुश्किल हो जाती हैं। और इसके बाद में इसके दो अवार्ड हैं, एक तो है रेगुलर कैटेगरी और एक है लाइफ टाइम। लाइफ टाइम के लिए मिलते हैं पंद्रह लाख रुपए और रेगुलर कैटेगरी के लिए मिलते हैं दस लाख रुपए। मूर्ति मिलती है इस तरीके की, स्क्रॉल, औपचारिक पोशाक और एक टाई मिलती है। ये द्रोणाचार्य पुरस्कार के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन थी। ये यहाँ पर आप इसको इंग्लिश में भी रीड आउट कर सकते हो। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट आता है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, जिसको हम माका ट्रॉफी बोलते हैं। इसकी स्थापना की बात करें तो नाइनटीन फिफ्टी, उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी। इसको याद रखने का तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उससे पूरे सौ साल बाद, और ये दिया भी इसी तरीके से जाता है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी है। ये जो हमारी क्रांति हुई थी इसका शताब्दी वर्ष कौन सा है? 1957, उन्नीस सौ सत्तावन को इसकी शुरुआत कर दी गई थी। ये कब देते हैं? ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी जो गेम होते हैं उन गेम्स में जो यूनिवर्सिटी सबसे टॉप पर रहती है, फर्स्ट नंबर की पोजीशन पर जो यूनिवर्सिटी रहती है उसको मिलता है। और सबसे टॉप पे अभी तक कौन सी सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटी रही है? गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी।
अमृतसर। इस यूनिवर्सिटी को ये सबसे ज़्यादा बार अवार्ड मिला है। और अगर हम नाम की देखें तो इस पुरस्कार का नाम अबुल कलाम आज़ाद के नाम पर रखा गया है, जिन्हें हम स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री के रूप में जानते हैं। युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा ये हर साल दिया जाने वाला एक पुरस्कार है। यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है कि विश्वविद्यालय को प्रदान किए जाने वाली एक रोलिंग ट्रॉफी है। रोलिंग मतलब एक बार इस यूनिवर्सिटी के पास ये ट्रॉफी रह गई, उसके बाद नेक्स्ट यूनिवर्सिटी के पास ये ट्रॉफी चली जाएगी अगर वो फर्स्ट पोजीशन पे आ जाती है तो। अगर इसकी माका ट्रॉफी में नगद पुरस्कार की बात करें तो वो मिलता है पंद्रह लाख रुपए विजेता जो हमारी विश्वविद्यालय होती है या फिर यूनिवर्सिटी होती है उसको। दूसरे और तीसरे स्थान पर रहने वाले जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको साढ़े सात लाख और साढ़े चार लाख। सेकंड पोजीशन पे मिलते हैं साढ़े सात लाख रुपए और थर्ड पोजीशन पे मिलते हैं साढ़े चार लाख रुपए। ये यहाँ पर इनकी इंग्लिश में इंफॉर्मेशन आप रीड आउट कर सकते हो। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार की बात कर लेते हैं अब। ये पुरस्कार भारत का एक खेल सम्मान है और ये भी हमारा जो युवा मामले और खेल मंत्रालय है इसके द्वारा हर साल दिया जाता है। इसमें देखिए ये अलग-अलग कॉरपोरेट्स को मिलता है, स्वैच्छिक संगठन है, खेल नियंत्रण बोर्ड है, उनको दिया जाता है, उनकी भागीदारी के रूप में दिया जाता है। भागीदारी का मतलब है कि स्पोर्ट्स में आपका कितना योगदान है, वो अलग-अलग पैरामीटर हमने बना रखे हैं, उनके अकॉर्डिंग हम ये अवार्ड देते हैं हर साल। तो इसके बारे में आपसे पूछ सकते हैं कि इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो ये 2009 में शुरू हो गया था। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, इसको इंग्लिश में भी इसी नाम से जानते हैं। इसकी शुरुआत हो गई थी 2009 में और इसके नियमों में कुछ संशोधन किया गया 2015 के अंदर। ये इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। इसके बाद में एक और इम्पोर्टेंट बात है कि ये चार कैटेगरी में दिया जाता है। सबसे पहली तो है उभरती और युवा प्रतिभाओं की पहचान और पोषण, ऐसी कोई अगर संस्था कर रही है तो उसको ये अवार्ड मिलता है। दूसरा है कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी के माध्यम से खेलों को जो प्रोत्साहन मिलता है उसके लिए। तीसरा खिलाड़ियों का रोजगार और खेल कल्याण के लिए जो उपाय करने वाली संस्था है उसको दिया जाता है। और विकास के लिए खेल। चौथा कौन सा है? स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट। ये चार हमारी टाइप बनी हुई है, चार हमारी क्या है कैटेगरी है, इसमें राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार दिया जाता है। इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। और इसके अंदर क्या मिलता है? प्रत्येक श्रेणी में एक प्रशस्ति पत्र और एक ट्रॉफी दी जाती है। प्रशस्ति पत्र और ट्रॉफी तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इन चारों को आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार है और इसको नेशनल एडवेंचर अवार्ड बोलते हैं। इसकी शुरुआत हो गई थी 93-94 के अंदर।
तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार के रूप में हम इसको जानते हैं। 94 के लिए 95 में सबसे पहले दिया गया। इसका मतलब हुआ कि 93 और 94 का जो सेशन था इसमें शुरुआत हो गई थी, लेकिन सबसे पहले ये अवार्ड कब दिए गए? तो वो दिए गए थे इससे अगले साल 1995 में। तेंजिन नोर्गे के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने उन्नीस सौ तिरपन में एडमंड हिलरी के साथ माउंट एवरेस्ट के शिखर पर पहुंचने वाले पहले दो व्यक्तियों में से एक थे, इसलिए इनके नाम पर इस अवार्ड को रखा गया है। युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा हर साल ये अवार्ड दिया जाता है। पिछले तीन वर्षों में भूमि, समुद्र और वायु पर साहसिक गतिविधियों के क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए सम्मानित किया जाता है। तीन साल का लास्ट रिकॉर्ड देखा जाता है इसके अंदर। इसमें भूमि, समुद्र और वायु आ गई, लैंड, सी एंड एयर। इसमें अगर किसी ने बहुत ही साहसिक प्रदर्शन किया है उसको ये अवार्ड हम देते हैं। आजीवन उपलब्धि के लिए भी लोगों को दिया जाता है। मान लीजिए किसी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देना हो तो वो भी मिलता है, और एक रेगुलर कैटेगरी के अंदर भी अवार्ड दिया जाता है। अगर हम इसको स्पोर्ट्स के फील्ड की बात करें तो अर्जुन पुरस्कार के बराबर इस अवार्ड को माना जाता है, इसीलिए इसके अंदर भी पंद्रह लाख रुपए का नगद पुरस्कार मिलता है। एक और बात आपको ध्यान में रखनी है, ये 2004 से हम क्या करने लगे हैं कि जो सभी नेशनल अवार्ड हैं उनके साथ इस पुरस्कार को भी उनतीस अगस्त को राष्ट्रपति भवन में एक राष्ट्रपति समारोह में प्रदान किया जाता है। 2004 से पहले इस अवार्ड को अलग प्रदान किया जाता था, अलग से इस अवार्ड को दिया जाता था। लेकिन 2004 के बाद में क्या किया, जब 29 अगस्त को बाकी सारे जो नेशनल अवार्ड हैं वो डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं, वो प्रदान किए जाते हैं हमारे राष्ट्रपति महोदय के द्वारा, उसी समय अब इसको दिया जाता है 2004 से। इसके बाद में कुछ और छोटी-छोटी बातें हैं, जैसे कि खेल आयोजनों में पदक विजेता और उनके जो कोचेज़ हैं उनके लिए विशेष पुरस्कार 1986 से इसकी शुरुआत हो गई थी। 15 लाख से 75 लाख रुपए तक के इनाम दिए जाते हैं। अलग-अलग इनकी अगर आप देखना चाहो तो मेडलिस्ट के लिए अलग-अलग इनमें अवार्ड दे रखे हैं, जैसे कि ओलंपिक में जो हमारे मेडलिस्ट हैं या फिर पैरालंपिक गेम्स के अंदर जो मेडलिस्ट हैं उनको बीस हज़ार रुपये मिलते हैं पेंशन के। ये पेंशन कब मिलती है? जब खिलाड़ी या तो संन्यास ले ले या फिर तीस साल की जो एज है, ये जो उम्र है उसको क्रॉस कर ले, उसके बाद में अलग-अलग पेंशन मिलती है। और अगर कोई गोल्ड मेडलिस्ट है वर्ल्ड कप, वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर या फिर एशियन गेम्स के अंदर, तो देखिए ये जो चार साल में होने वाली जो कंपटीशन है उसके अंदर ये दिया जाएगा। चार साल से पहले जो कंपटीशन होंगे उसमें नहीं मिलेगा। उसमें अगर ये दोनों क्राइटेरिया कंप्लीट कर लेता है कोई खिलाड़ी, या तो इसमें एक तो सबसे पहला क्राइटेरिया इसके अंदर मेडल जीतना, दूसरा वो तीस साल क्लियर कर लेता है और संन्यास ले लेता है तो उसको सोलह हज़ार। इसके बाद में सिल्वर और ब्रॉन्ज के लिए है चौदह हज़ार। गोल्ड मेडलिस्ट हमारा एशियन या फिर कॉमनवेल्थ या फिर पैरा एशियन गेम्स में उनको क्या मिलते हैं फोर्टीन थाउजेंड। सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल वाले को मिलते हैं बारह हज़ार। ये पेंशन है जो पर मंथ मिलती है। अभी कुछ ही सालों पहले इस पेंशन के बारे में अनाउंस किया है, आगे आने वाले सालों में इसमें बढ़ोतरी भी आपको देखने को मिल सकती है।
इसके बाद में आती है sports development fund, S N S D F, national sports development fund. इसकी स्थापना 98 के अंदर हो गई थी और नवंबर 98 में इसको नोटिफाई कर लिया गया था, मतलब इसको अधिसूचित कर लिया गया था भारत सरकार के द्वारा। स्थापना आपको ध्यान में रखनी है, नवंबर 98 में इसकी स्थापना हुई थी। और बाकी सारी बातें हैं इसके अंदर, अलग-अलग जो हमारे फील्ड के लोग हैं वो इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं, अपना योगदान देते हैं। इसके अंदर बहुत बड़ी-बड़ी संस्थाएं हैं, वो अपना योगदान दे सकते हैं, आप भी दे सकते हो स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड के अंदर। इसमें स्पोर्ट्स में हम कितना डेवलपमेंट कर सकते हैं वो सारा पैसा हमारे स्पोर्ट्स का जो विकास है उसके अंदर खर्च होता है। आई होप आपको नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड अच्छे से समझ में आए होंगे। इस वीडियो की पीडीएफ आपको Sports Engineer चैनल पर मिल जाएगी, जैसा कि मैंने आपको बताया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।